हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। तेरे हुस्न पे कुर्बान हो जाऊं, तेरी बाहों में बेजान हो जाऊं, ऐसी नज़ाकत है तेरी सूरत की कि मैं तेरा गुलाम हो जाऊं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। समय बताने वाले बहुत हैं, लेकिन समय पर काम आने वाले बहुत कम। घटिया फितरत वाले इज्जत से नहीं पाते, इन छोटे सैलाबों से पहाड़ बह नहीं जाते। बस ईमानदारी से जीना खुददारी है मेरी, किसी की बातों में आकर मैंने तलवे नहीं चाटे। आपके कर्म ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के हजारों इंसान हैं। कौन काबिल है और कौन नहीं, ये तो सिर्फ वक्त ही बताता है। जान तक देने की बात होती है यहाँ पर, यकीन मानिए हजूर, दुआ तक दिल से नहीं देते। इंसान खुद की गलती पर अच्छा वकील बनता है और दूसरों की गलती पर सीधा जज बन जाता है। चुगली की धार इतनी तेज होती है कि जो खून के रिश्तों को भी काट कर रख देती है। थोड़ा सा कमजोर हूं, लेकिन किस्मत का मारा नहीं, बस लड़खड़ा के गिरा हूं, अभी मैं हारा नहीं। नशा दौलत का नहीं, कामयाबी का रखो, जिद मोहब्बत की नहीं, मंजिल की रखो। किसी और की नींव पर बना मकान जाने कब गिर जाए, उसकी मजबूती का भरोसा तो तब होता है जब बुनियाद में हर ईंट अपने हाथों से रखी हो। आपकी मेहनत ये सबूत देती है कि आपने काम कैसा किया, वरना काम तो बता ही देगा कि आपकी मेहनत कैसी थी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग रहने वाला है गुलाबी यानी कि पिंक कलर, और जो लकी नंबर है वो नंबर तीन बन रहा है आज के लिए। सितारे आपके बारे में कहते हैं कि आज आपको सारी शक्ति अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में लगानी होगी। लोगों के द्वारा मिल रही टिप्पणी को जरा नजरअंदाज कीजिए। भले ही आपको लगे कि कठिनाइयां बढ़ रही हैं, लेकिन आपका जो लक्ष्य है, उसकी जो प्राप्ति है, उसके आखिरी पड़ाव पर आप खड़े हैं। इसीलिए परिस्थिति से हार मत मानिएगा, बल्कि अपने जो लक्ष्य है उसको साधिए और उस पर अमल कीजिए। साथ में आज आपको बहुत ही अच्छे लोगों का आज सहयोग मिलता हुआ नजर आ रहा है। कोई भी अगर दिक्कत आपको आएगी तो आपके जो सहयोगी हैं आपकी इस चीज़ में बहुत ही मदद कर सकते हैं। कैरियर से रिलेटेड आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट भी मिल पाएंगे और हाँ, आज आपका जो तनाव है वो काफ़ी हद तक कम होता हुआ भी नज़र आ सकता है। आज दिन का ज़्यादातर समय किसी विशेष कार्य से रिलेटेड योजना बनाने में और उसे कंप्लीट करने में व्यतीत हो सकता है।
धार्मिक और आध्यात्मिक कार्यों के प्रति आपकी जो बढ़ रहा जो आस्था है, उसमें आपके जो दृष्टिकोण है बहुत ही बढ़िया और पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आ सकता है। इसलिए आपको पूजा पाठ में और जो है अपनी इस पॉजिटिव ऊर्जा में ज़्यादा समय देना चाहिए ताकि आपका मन जो है वो शांत हो सके और साथ में आप अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ते हुए भी नजर आएंगे। शेयर्स, सट्टाबाजी आदि जैसे जोखिम वाले कामों से आपको दूरी बनाकर रखनी होगी, क्योंकि आज कोई बड़ा नुकसान होने की आशंका दिख रही है, ऐसे आपके सितारे कहते हैं। साथ ही में ये भी ध्यान रखना होगा आपको कि कोई नज़दीकी व्यक्ति ही आपसे विश्वासघात कर सकता है, इसलिए आपको सचेत रहना होगा और हर तरफ आपको नज़र रखनी होगी कि कौन क्या कर रहा है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपको मुंह की खानी पड़ सकती है। परिस्थिति में अपना जो ज़्यादातर योगदान है उसे देकर आप परिस्थिति को अपने पक्ष में लाने की पूरी पूरी कोशिश भी कर सकते हैं और आप इसमें सफल भी रहेंगे। छोटी बातों में मिल रही सफलता भी मन को काफ़ी हद तक शांति दिलवा सकती है, जो कि आगे चलकर योजनाओं को सही विचार द्वारा अमल में लाने के लिए मददगार साबित होगी। अपने काम के साथ आपका अध्यात्म की तरफ काफ़ी हद तक झुकाव बढ़ता हुआ नजर आएगा, जिससे जो है आपका जीवन साथी और आपके घर वाले बहुत ही खुश होंगे। जो आपको अभी तक की मिली हुई असफलता से जुड़ी सीख को अपनाने में और नेगेटिव भावनाओं को दूर करने में भी काफ़ी हद तक आपकी मदद कर सकता है। इसलिए धार्मिक कार्यों में हमेशा आगे बढ़ते रहिए। अपने कार्यों से रिलेटेड नीतियों पर दोबारा विचार करके उनमें और भी ज़्यादा सुधार लाने की कोशिश करेंगे आप, और ऐसा करना भी चाहिए। इससे जो है आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। विद्यार्थियों का अपने शिक्षा के प्रति पूर्ण रूप से ध्यान केंद्रित रखना उन्हें कोई उपलब्धि दिलवा सकता है, कोई ऐसी चीज़ मिल सकती है जिसका आपने सोचा भी ना हो। माता-पिता और वरिष्ठ व्यक्तियों से किसी भी प्रकार का मतभेद या फिर अवहेलना बिल्कुल भी मत कीजिएगा, बल्कि उनका मान सम्मान जरूर बनाकर रखें। ज़्यादातर जो काम है वो घर में ही रहकर निपटाने की कोशिश करें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि आज घर के बाहर समय स्पेंड करने से किसी के साथ आपकी कहा सुनी भी हो सकती है। इसलिए आपको सितारे यही सलाह देते हैं कि आप घर पर काम करें तो बेटर रहेगा। बात करते हैं आज के बिजनेस और कैरियर की, तो आज व्यवसायिक विकास के लिए किसी प्रभावशाली व्यक्ति का साथ और आपके राजनीतिक संपर्क बहुत ही ज़्यादा लाभदायक साबित होने वाले हैं। सरकारी जो लोग काम करते हैं, यानी कि गवर्नमेंट जॉब्स हैं जिन लोगों के, उनका आज कोई लक्ष्य पूरा हो सकता है, प्रमोशन वगैरह भी मिल सकते हैं, जिससे जो है आपको, आपके घर वालों को, आपके जो लाइफ पार्टनर है उनको बहुत ही खुशी मिल सकती है।
इसके साथ ही विदेश में नौकरी पाने का मौका फिर से मिल सकता है और जो लोग विदेश में पढ़ाई करते हैं वो अपने जो बिजनेस वगैरह में आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे अगर आप करियर से रिलेटेड कुछ प्लानिंग करते हैं फ्यूचर के लिए। साथ ही में आपको अपनी पढ़ाई पर भी फोकस करना है करियर के साथ साथ। इसके साथ ही व्यवसाय में कुछ नया काम शुरू करने की योजनाएं बन रही हैं। आज उन कार्यों को शुरू करने का उचित समय है, तो आप उन पर फोकस जरूर करिए और आगे बढ़ते जाइए। भविष्य में ये जो प्लानिंग्स हैं आपके लिए बेहद तरक्कीदायक साबित होंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी अपने अधिकारियों के साथ संबंध बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनेंगे, जिससे जो है बॉस आपके फ्रेंड से जैसा रिलेशन आपके साथ बना पाएंगे। काफ़ी अच्छी बात है और आप काफ़ी घुल मिल सकते हैं अपने बॉस के साथ। एक्टिंग और मॉडलिंग क्षेत्र में जिन व्यक्तियों के बहुत ही इंटरेस्ट है उनके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा, आप आगे तक जा सकते हैं। बात करते हैं आगे लव लाइफ की ओर। तो लव लाइफ आज के लिए कहती है कि पारिवारिक वातावरण बहुत ही सुखद रहेगा और आनंददायक, आनंदमय रहेगा। बच्चे भी पूरी तरह से अनुशासित और आज्ञाकारी रहेंगे आज के दिन। किसी भी बात की आज आपको दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ को सुधारने के लिए आपको प्रयत्न लगातार जारी करते रहना होगा। पारिवारिक जीवन बहुत ही खुशनुमा रहेगा, लेकिन किसी विपरीत लिंग के व्यक्ति के साथ मेल जोल रखते समय मर्यादा का ध्यान जरूर रखिएगा, वरना आपकी आज बदनामी भी हो सकती है। विवाह का फैसला लेते समय जल्दबाजी मत कीजिएगा, पहले जरा सोच विचार कर लीजिए और साथ ही आपको जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए कि जिनसे आप रिश्ता जोड़ रहे हैं क्या वो ठीक है आपके लिए। इसलिए आपको इस बात पर ज़्यादा गौर फरमाना चाहिए आज के दिन। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की हेल्थ लाइफ के बारे में। तो हेल्थ आप आपकी कहती है कि आज एनीमिया या खून की कमी की वजह से चिड़चिड़ापन हो सकता है। आज आपको भरपूर मात्रा में गाजर का उपयोग करना चाहिए, साथ ही अनार खाना बहुत बढ़िया रहेगा। आध्यात्मिक जो चीज़ें हैं अगर आप करते हैं तो मन शांत रहेगा। ज़्यादातर काम की वजह से कई लोगों को सर्वाइकल या कंधों में दर्द हो सकती है, आपको एक्सरसाइज करनी चाहिए। इसी के साथ ही आज आपको जो है बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं स्वास्थ्य से। जिनका कुछ तनाव चल रहा था, डिप्रेशन में थे, उनको आज मेडिटेशन की वजह से बहुत ही अच्छा सहारा मिल सकता है। शरीर में बढ़ते ड्राइनेस की वजह से बाल और त्वचा से रिलेटेड तकलीफें हो सकती है। आपको जो है थोड़ा घी का सेवन करना चाहिए और हाँ, मॉइस्चराइजर जो है लगाना चाहिए। अपनी देखभाल ज़रूर कीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते और बात करते हैं अंत में आज के विशेष उपाय के बारे में। तो जब आपके लिए विशेष उपाय कहता है कि आज आपको जो है पुराने कपड़े जो है वो किसी को देने चाहिए और हो सके तो आज आप जो है जूतों का या चप्पलों का दान भी करें, विशेष रूप से लाभ होगा।
इसी के साथ ही आज पुरानी बीमारियों से निजात पाने के लिए आपको जो है पूजा पाठ पढ़ना करना चाहिए, इससे बहुत फ़ायदा देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।